हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका MIGHTY STUDY के एक और नए वीडियो में। आज हम लोग बात करने वाले हैं यूपी पॉलिटेक्निक के अप्लाइड मैकेनिक्स के। हमारा चैप्टर है फ्रिक्शन, और फ्रिक्शन में हम आज की वीडियो में चार टॉपिक क्लियर करेंगे, यानी कि घर्षण गुणांक नंबर फर्स्ट है हमारा Co-efficient of friction को, और घर्षण शंकु यानी कि cone of friction, number third विश्राम कोण angle of repose, number four घर्षण कोण यानी कि Angle of Friction को। तो आइए देखते हैं। उससे पहले अभी तक आपने अप्लाइड मैकेनिक्स 2019 का पेपर सॉल्यूशन की वीडियो नहीं देखी है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिख रही होगी और चैनल की प्लेलिस्ट से भी आप देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं हमारा टॉपिक घर्षण गुणांक यानी कि Co-efficient of friction. क्या कहता है? तो घर्षण के नियम के अनुसार चरम घर्षण बल F और संपर्क तलों पर अवलंबित क्रिया R में जो स्थिर अनुपात होता है उसे हम घर्षण गुणांक कहते हैं, और घर्षण गुणांक को हम म्यू से दर्शाते हैं। तो इस प्रकार हमारा घर्षण गुणांक यानी कि coefficient of friction mu equal to हो जाता है, क्या हो जाता है, एफ अपॉन are. ठीक है, mu equal to F upon R. आगे तो घर्षण गुणांक का जो मान है उन पदार्थों पर निर्भर करता है जिनसे कि संपर्क में आने वाले पिंड बने होते हैं। तो इस जो गुणांक, इस गुणांक का मान संपर्क तलों की अवस्था पर भी निर्भर करता है। जैसे संपर्क तल सूखे हैं या उन पर कोई स्नेहक आदि लगा है, यानी कि कोई लुब्रिकेंट आदि लगा है, उस पर भी डिपेंड करता है। नंबर टू है हमारा घर्षण शंकु यानी कि Cone of Friction. तो आइए देखते हैं डेफिनेशन। तो इसको देखने समझने के लिए सबसे पहले फिगर को देखना पड़ेगा। हमारा फिगर के अनुसार इसको समझेंगे। तो कह रहा है सबसे पहले चित्र एक में यदि संपर्क बिंदु ए को शीर्ष, ये हमारा संपर्क बिंदु है, इसको शीर्ष ए को शीर्ष और अवलंबित क्रिया की क्रिया रेखा ए बी, जो अवलंबित क्रिया हमारी ये आर है तो इसकी जो रेखा है ए ये है बी, ए बी को अक्ष और कोण लैम्डा, जो अवलंबित क्रिया से हमारा जो एंगल बनेगा वो यहाँ पर लैम्डा है। ठीक है, करे तो अर्धशीर्ष मानकर इसको, इसी जो कोण लैम्डा को अर्धशीर्ष मानकर फिर फिगर टू में यहाँ पर एक घर्षण को का निर्माण किया जाएगा जिसे हम घर्षण शंकु कहेंगे। देखिए यहाँ पर लैम्डा करे तो अर्धशीर्ष कोण मानकर एक शंकु बनाया जाए। तो यहाँ पर जो एंगल लैम्डा है इसको अर्धशीर्ष कोण मानकर एक शंकु की यहाँ पे रचना की गई, रचना यानी कि शंकु बनाया जाए तो ये शंकु बना, इसको हम घर्षण शंकु कहेंगे। इसको हम क्या कहेंगे, ये हमने घर्षण शंकु नाम दे दिया इसका। और ये हम देखिए फिगर टू के अनुसार, यानी कि फिगर टू के अनुसार इसको समझेंगे। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हमारा एक तो फोर्स यहाँ पर देखिए, इसको अच्छी तरीक़ा से समझते हैं। यहाँ पर क्या है, एक फोर्स हमारा एफ लग रहा है जिसे हम घर्षण बल कहते हैं, और यहाँ पर ये हमारी प्रतिक्रिया है आर, ठीक है, और ये फोर्स है, इसका जो परिणामी है एस है, ठीक है, इसका परिणामी है जो जो हमारा अवलंब प्रतिक्रिया आर से लैम्डा कोण बना रहा है, इसको हम जो लैम्डा कोण बनना है इसको हम घर्षण कोण कहते हैं, और जिस शंकु की रचना हुई है उसे हम घर्षण शंकु कहते हैं, यानी कि Cone of Friction कहते हैं। इसको और डीपली समझने के लिए थ्योरेटिकल पार्ट को देखते हैं। क्योंकि जो हमारे परिणामी प्रतिक्रिया एस है, एस का जो मान है अधिकतम घर्षण एफ के लिए है, ठीक है, इसलिए एस का कोण लैम्डा से अधिक नहीं हो सकता। इस प्रकार यदि टुकड़े पर बल पी किसी भी दिशा में मेज की सतह पर लगाया जाए तो परिणामी प्रतिक्रिया सदैव एस इस शंकु की सतह पर या शंकु के भीतर ही रहेगी और कभी इससे भी बाहर नहीं जा हो सकती, ठीक है, इस टाइप से समझेंगे। नेक्स्ट है हमारा विश्राम कोण यानी कि Angle of Repose. तो Angle of Repose क्या है, आइए देखते हैं। Angle of Repose यानी कि घर्षण कोण को ही विश्राम कोण कहते हैं। जो हमारा घर्षण कोण यहाँ पे लैम्डा बना था उसको ही हम क्या कहेंगे, विश्राम कोण कहते हैं। अर्थात विश्राम कोण किसी भी अन्य समतल का क्षैतिज से अधिकतम कोण है जिस पर संबंधित पिंड बिना माध्य बाध्य बल की सहायता के विश्राम कर सकता है, ठीक है, ये टॉपिक क्लियर हुआ। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा घर्षण बल यानी कि Angle of Friction. आइए देखते हैं। तो संपर्क में दो पिंड जब सीमांत संतुलन की अवस्था में होते हैं, संपर्क में दो पिंड जब सीमांत संतुलन की अवस्था में होते हैं अर्थात उनके बीच चरम घर्षण बल क्रिया करता है, तो इस घर्षण बल और अवलंबित क्रिया का परिणामी जो कोण अवलंबित क्रिया से बनाता है उसे हम क्या कहते हैं, घर्षण कोण कहते हैं, जो कि हम घर्षण शंकु में अभी सीख चुके हैं। तो वहाँ पर जो एंगल हमारा बनने लैम्डा, वो ही हमारा क्या था, घर्षण कोण था। तो इस डेफिनेशन से अच्छी तरीक़ा से समझ लेंगे। तो I hope कि आज का ये लेक्चर आपके लिए पसंद आया होगा। तो ज़्यादा पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास शेयर करें और साथ ही साथ हमारे चैनल को जो लोग नए हैं वो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, ठीक है। Thanks for watching my video.